हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के राष्ट्रीय उद्यान और पक्षी विहार को लेकर एक और महत्वपूर्ण पार्ट, जिसके बहुत सारे भाग हम पहले भी कर चुके हैं। एक एक सवाल आपके एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है और आपकी विगत परीक्षाओं में पूछा भी गया है। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हुए सवालों को स्टार्ट करेंगे। पहला सवाल आपके स्क्रीन पर है, डालमा वन्यजीव अभ्यारण्य आपको कौन से राज्य में दिखाई पड़ता है? तो ये जो आपका डालमा वन्यजीव अभ्यारण्य है, जो आपके पास विकल्प हैं, बिहार में है, झारखंड में है, छत्तीसगढ़ में है, उड़ीसा में है। आपका जवाब हो जाएगा ये झारखंड में आपको दिखाई पड़ता है। अगला सवाल है, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कौन से राज्य में है? ये गुजरात में है, मध्य प्रदेश में है, उड़ीसा में है या फिर राजस्थान में है? तो याद रखिएगा सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान आपको कहाँ दिखाई पड़ता है? राजस्थान में दिखाई पड़ता है। अगला सवाल है, कामेंग एलिफेंट रिजर्व कौन से राज्य में आपको दिखाई पड़ता है? अरुणाचल प्रदेश में, केरला में, आंध्र प्रदेश में या उत्तराखंड में? तीन नंबर के आंसर की बात करेंगे, आपका जवाब हो जाएगा ए, यहाँ पे ध्यान रखिएगा अरुणाचल प्रदेश आपका सही है। अगला सवाल है, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान आपको कौन से राज्य में दिखाई पड़ता है? राजाजी राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में है, उत्तराखंड में है, हिमाचल प्रदेश में है या मध्य प्रदेश में है? तो आंसर आपका हो जाएगा उत्तराखंड में दिखाई पड़ता है। अगला सवाल है, जल्दापारा राष्ट्रीय उद्यान कौन से राज्य में दिखाई पड़ता है? जल्दापारा राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में है, राजस्थान में है, झारखंड में है या फिर पश्चिम बंगाल में है? तो पांच नंबर के आंसर की बात करेंगे, आपका यहाँ पे ये सही है, ध्यान रखिएगा। आइए अगला सवाल है, मथिकट्टन सोला राष्ट्रीय उद्यान आपको कहाँ दिखाई पड़ता है? केरला में है, तमिलनाडु में है, आंध्र प्रदेश में है या महाराष्ट्र में है? छह नंबर के जवाब की बात करेंगे, आपका ए सही है यहाँ पे केरला, ध्यान रखिएगा। अगला सवाल है, गोविंद राष्ट्रीय उद्यान आपको कहाँ दिखाई पड़ता है? गोविंद राष्ट्रीय उद्यान तमिलनाडु में है, आंध्र प्रदेश में है, उत्तराखंड में है या फिर केरला में है? सात नंबर के जवाब की बात करेंगे, यहाँ पे आपका ये सी है, ध्यान रखिएगा उत्तराखंड सही है, बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण सवाल की तरफ। सवाल है, ये बाइसन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर पड़ेगा? आसाम में है, मिजोरम में है, उत्तराखंड में है या त्रिपुरा में है? आंसर की बात करेंगे, ये आपको त्रिपुरा में दिखाई पड़ता है, आप इसे याद रखिएगा। अगला सवाल है, कूनो राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर दिखाई पड़ता है? उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर में या फिर मध्य प्रदेश में? कूनो राष्ट्रीय उद्यान को लेकर बात करेंगे। नौ नंबर के आंसर की बात करेंगे, आपका यहाँ पे डी सही है, ध्यान रखिएगा भाई, क्या सही है? डी, यानी कि मध्य प्रदेश। आगे बढ़ते हैं, गुइंडी राष्ट्रीय उद्यान कौन से राज्य में स्थित माना जाता है? आपका गुइंडी राष्ट्रीय उद्यान आप सिक्किम में देखते हैं, आप कर्नाटक में देखते हैं, आप जम्मू कश्मीर में देखते हैं या फिर तमिलनाडु में देखते हैं? सवाल नंबर टेन है और आंसर की बात करेंगे, आपका यहाँ पे डी हो जाएगा।
चलिए अगला सवाल है, खीरगंगा राष्ट्रीय उद्यान आप कहां पर स्थित मानते हैं? उत्तर प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में। खीरगंगा राष्ट्रीय उद्यान आप कहां पर स्थित मानते हैं? सवाल नंबर ग्यारह है और आपका जो जवाब हो जाएगा वो डी हो जाएगा। नेक्स्ट आइए, आइए बन्नेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान आप कहां पर स्थित मानते हैं? बन्नेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है, तमिलनाडु में है, गुजरात में है या फिर मध्य प्रदेश में है? सवाल नंबर बारह है, आंसर की बात करेंगे, आपका जो जवाब है भाई वो आपका ए सही है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। आइए बुक्सा टाइगर रिजर्व आपको कौन से राज्य में दिखाई पड़ता है? बुक्सा टाइगर रिजर्व आपको कौन से राज्य में दिखाई पड़ता है? केरला में, आंध्र प्रदेश में, गुजरात में या फिर पश्चिम बंगाल में? बुक्सा टाइगर रिजर्व। सवाल नंबर थर्टीन है, तेरह है, आंसर की बात करेंगे, आपका डी सही है यहाँ पे, पश्चिम बंगाल। ठीक है भाई। चलिए भितरकनिका नेशनल पार्क और अभ्यारण्य आपको कौन से राज्य में दिखाई पड़ता है? भितरकनिका नेशनल पार्क और अभ्यारण्य ये महाराष्ट्र में है, तमिलनाडु में है, उड़ीसा में है या फिर मध्य प्रदेश में है? इंपॉर्टेंट रहेगा। फोर्टीन के आंसर की बात करेंगे, आपका जो जवाब है भाई ये आपका यहाँ पे सी है, आप इसे याद रखिएगा। नंदा देवी नेशनल पार्क आपको कौन से राज्य में दिखाई पड़ता है? आपका नंदा देवी नेशनल पार्क जम्मू कश्मीर में है, उत्तराखंड में है, तमिलनाडु में है या फिर असम में है? फिफ्टीन नंबर के आंसर की बात करेंगे, आपका जो जवाब होगा ये बी सही है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आइए, आइए मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान आप कौन से राज्य में देखते हैं? मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान के बारे में अगर हम बात करेंगे, इसे हम राजस्थान में देखते हैं, गुजरात में देखते हैं, उत्तराखंड में देखते हैं या जम्मू कश्मीर में देखते हैं। तो सोलह नंबर है, आपका जो आंसर होगा भाई वो ए सही है यहाँ पे, राजस्थान। ठीक है। माउंट हैरियट नेशनल पार्क आपको कहाँ दिखाई पड़ता है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, राजस्थान में, गुजरात में या फिर जम्मू कश्मीर में? सत्रह नंबर के आंसर की बात करेंगे, आपका जो जवाब हो जाएगा भाई वो ए हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान आपको कौन से राज्य में दिखाई पड़ता है? आसाम में दिखाई पड़ता है, उत्तर प्रदेश में दिखाई पड़ता है, बिहार में दिखाई पड़ता है या फिर मध्य प्रदेश में दिखाई पड़ता है? अठारह नंबर के आंसर की बात कर लिया जाए तो ये वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान आपको दिखाई पड़ेगा बिहार में। ठीक है। चलिए नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान आपको कौन से राज्य में दिखाई पड़ेगा? नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान तमिलनाडु में है, केरला में है, कर्नाटक में है या फिर आंध्र प्रदेश में? सवाल बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। नाइनटीन नंबर के आंसर की बात करेंगे, आपका यहाँ पे ये सही है। इटांकी राष्ट्रीय उद्यान आपका कौन से राज्य में दिखाई पड़ता है? इटांकी राष्ट्रीय उद्यान अरुणाचल प्रदेश में है, तमिलनाडु में है, सिक्किम में है या फिर नागालैंड में है? सवाल नंबर बीस है, आंसर आपका डी हो जाएगा, नागालैंड।
चलिए अगला सवाल रहेगा, बारनापारा वन्यजीव अभ्यारण्य आपका कौन से राज्य में है? गुजरात में, मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में या छत्तीसगढ़ में? 21 नंबर के आंसर की बात करेंगे, आपका डी यहाँ पे सही है, ध्यान रखिएगा। अगला सवाल है, गुरु घासीदास नेशनल पार्क ये आपको कौन से राज्य में दिखाई पड़ता है? गुरु घासीदास नेशनल पार्क आपको कौन से राज्य में दिखाई पड़ता है? छत्तीसगढ़ में, केरला में, आंध्र प्रदेश में या फिर उत्तराखंड में? सवाल नंबर 22 है और आपका जो जवाब हो जाएगा वो ए हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। अगला सवाल है, बालक्रम नेशनल पार्क ये कौन से राज्य में दिखाई पड़ता है? मेघालय में, महाराष्ट्र में, सिक्किम में या फिर पश्चिम बंगाल में? बहुत इंपॉर्टेंट है, 23 नंबर जवाब की बात करेंगे तो यहाँ पे आपका क्या आंसर हो जाएगा? ए हो जाएगा। ठीक है भाई, नेक्स्ट आइए मेघालय। ये चांगथांग वन्यजीव अभ्यारण्य आपको कौन से राज्य में दिखाई पड़ता है? मिजोरम, लद्दाख, नागालैंड और तमिलनाडु। सवाल नंबर 24 है, उत्तर की बात करेंगे, यहाँ पे आपका ये सही है, ध्यान रखिएगा। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। मधुमलाई नेशनल पार्क आपका कौन से राज्य में है? त्रिपुरा, कर्नाटक, गोवा और तमिलनाडु। मधुमलाई नेशनल पार्क ये आपका कौन से राज्य में है? त्रिपुरा में है, कर्नाटक में है, गोवा में है, तमिलनाडु में है। आंसर हो जाएगा आपका ये, ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है भाई, तो ये सारी चीजें आपको दिमाग में सेट रखनी है, आपको याद कर लेनी है। ये आपका नेशनल पार्क को लेकर भाग 3 था, इसके भाग 2 हम पहले ही आपको प्रोवाइड कर चुके हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। इसके अलावा अगर आपने अभी तक अनअकैडमी पर मुझे फॉलो नहीं किया है तो कर सकते हैं, वहां पे आपकी तैयारी और बेहतर होती है। अगर आप अपनी तैयारी को बेहतर करना चाहते हैं तो आपको अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करना पड़ेगा, जहां पर आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के बहुत सारे अच्छे अच्छे बैच मिलेंगे जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो इन बैचेस को अगर आप ज्वाइन करेंगे तो आपकी तैयारी बेहतर होती है। हर संडे 12 बजे आपका कॉम्बैट टेस्ट होता है, जिसकी खास बात यह है कि वहां पर आप बहुत सारी स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। अगर आप प्लस ज्वाइन करते हैं तो आपको अनअकैडमी आस्क का डाउट नाम का फीचर मिलता है, जहां से आप अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं प्लस ज्वाइन करना तो आप हमारा कोड यूज करिए दीपक सिंह वाई टी टेन, और ये कोड अगर आप यूज करेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। हम आपसे जल्द मिलेंगे इसी के भाग 4 के साथ। अभी के लिए इतना ही रखते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, बाय बाय।